हालो हालो हां से गुड मॉनिंग अपी करें कि आपको मोशनों गरा की कोई में कोई इशू नहीं था भी ज्यादा होगे इशू इशू था से लास्ट लास्ट थ्री-फॉर मन्थ से मैं खाने के एक घंटे के बाद वाटर ले रहा था तो थोड़ा सा सही था मतलब और अभी द टिनों दो तिन दिनों से थोड़ा सा गैस बहुत पट में बन रहा हा है खटा डकार आ रहा है और ऐसी डिटी बहुत बन रहा है ऐसा नहीं कि पहले नहीं बनता था पहले भी बनता था बट थोड़ा सा तो ठीक था कम से कम 3-4 महिनों से जब से खाना खाने के बाद पानी पी रहा था पहले क्या करते थे, पहले खाने के साथ लेते थे पनी, ने खाने के एक घंटे के बाद पीता था, ने ने उससे पहले, तीन चार महिने से कह रहे हैं ना, उससे पहले मेरे को एक्जैक्ट याद नहीं सा, हो सकता है, मतलब 15-20 मिनट के अंदर पी लेता होगा, तो पहले आपका टोटल पानी का इंटेक कितना था, उस समय भी पानी का इंटेक मेरा होगा, कम से कम 5-6 गलास पर दे होगा, और फिर जब ये 3-4 मंथ का मैं बता रहा हूं जो कुछ दिनों पहले से, उस समय थोड़ा वाटर इंटेक मेरा अधीक था, कितना, मुझे लगता है 6-7-7, 7-8 गलास होगा, 7-7 गलास कम से कम, 6-7 गलास, तो उस से 3-4 महिने पहले आपको एसिडिटी थी या, हाँ से, ये मेरे को, I mean, 28-10 सालों से, मतलब एसिडिटी इंडाइजेशन का इशू है मेरे को, तो जो पहले आपको एसिडिटी थी, वो जो आप पूरे 5-6 साल से, तो उसमें ज़्यादा थी, या महला उसके बाद किये कम होई जबाब ने, खाने के बाद पानी पीना शूरू गिया, जब खाने के बाद, आदे एक घंटे के बाद पीना शूरू गिया, तब थोड़ा सा सही था, तब मेरा मोशन भी थोड़ा ठीक था, बट इधर एक दो दो-तीन दिनों से जो आपके टिप्स को फॉलो कर रहा हूं, तो थोड़ा और वर्ष हो गया है, दो सुबह में वान आवर वाक अंड डेस्ट कर रहा हूं, सुने से पहले भी वाक अंड डेस्ट कर रहा हूं, बट कुछ खास मेरे को पोजिटिव रिजल्ट अभी तक तो न लग रहा हूं, और मुश्रीन वगरा है कुछ ज्यादा आ रहे क्या, नहीं सर्फ़ पॉटी जो हो पतली हो रही है, पतली तो अगले कितनी वार हो रहे है, और नहीं हो तो एक ही बार रहा, यह पहले से मेरे को होता था पॉटी जो हमें सर जनरली, मतलब महीना में 3-4-5-6 के बार वो मेरे को पौटी पतले ही होती थी आप के अपर अभी सदी है कैसे टेमपरिचर अभी तो नॉर्मल टेमपरिचर है अरॉंड फिफ्टीन टेन फिफ्टीन होगा जारकंड में हो भी और और आपका फूर इंडेक किता है कि लोगर सेट में हार सेट में था ने जब एक दू दिन पहले आपसे जो वाट्सेट में बात हुआ था उसके बाद मैंने थोड़ा सा खाना बढ़ाया था बहुँ ज्यादा ने कितना था पहले मिन्स दिन में तो राइस खाता हूं रात में तीन ये चार रोटी खाता था तो रात में तो नहीं बढ़ाया था पर दीड में थोड़ा सा राइस अधिक ले रहा था तो अब दो बार खाना खाते हैं और नहीं नहीं तीन बार हाँ बट वो टाइमिंग का थोड़ा हो जाता है चाहे का कितना है आपके चाहे नहीं पिता हूँ लिक्विड में फिर स्रफ पानी के लाबा कुछ और लेते हैं नहीं वैसा तो नहीं बट हाँ फूट्स ग्रेप्स लिया था दो दिन यह पिछले दो दिन पहले कभी आपने न हिए और नौजर जी इस तरह तो नहीं कभी नोटिस किया है कि एड़ेप्स क्यूंट पके करीब लिया था क्वांटिटी और यह चाहे कम emperor 200 ग्राम कम्षे कम कुछ और तो फार दोन दिन लिया था किया सै हाँ हाँ दोनों दिन हाद हाँ दोने दिन और कुछ वैसा तो नहीं मिल्क भी यह भी तो आपने बोला था नहीं पीने तो दो-तिन दिन से मिल्क भी नहीं ले रहा हूं अग्रेप्स की वैसे हो सकता है आप रेगलर्ली फूट लेते हैं नहीं नहीं वह गर में आ गया था तो खाले नहीं तो अधर्वाइस एपल वगयरा करें जेनरली एपल वगयरा खालेता हूं अल्मुस्ट रेगलर है वो रेगलर कह सकते हैं क्योंकि महीना में हो सकता है कमसे हम 15-20 दिन तो खाई ही लेटा था और एपल एक ही लेते हैं एक दिन में या ज़्यादा होता है एक या दो आप एक काम कर सकते हैं वाक इन रेस कंटिन्यू कर लीजए और पानी के इन दे के एक बढ़ा लीजिए अच्वा कितना तक ले जाओ सब्सक्राइब पर आपको एसीड़ी भी आपका वेट कितना है एक्जाक्ट बहुर्दिन से वह तो नहीं किया बट फिफ्टी फाइफ का राउंड होना चाहिए हाइट फाइफ फॉर अज भी वोकिन रिस्ट कर रहें किया अभी तो वह वह भी नहीं थोड़ा इसा नीज भी नहीं आता है से मेरे को पूरा प्लिटी क्योंकि आपको बताया था दिन में थोड़ा मेरे को नींद आ जाता है कि दोपार के टाइम में तो अगर उसके उससे भी वह इशू हो सकता है बड़ थोड़ा नीन आया था और फिर रात में थोड़ा नीन नहीं आता है मेरे को सही से कि मौर्डिंग में पूरा पूरा एनेर्जेटिक नहीं फिल करता हूं या तो एक दिन और पानी कम कर लिजे खाने के साथ आधा ग्लास ले लिजे आज तक से हाँ आज के लिए आदा दा ग्लास कर लिजे और फूट सोरे मत लिजे कुछ अच्छा ठीक है तो उसके बाद वाके डेस्ट कर लिजेगा दो गंडे के करी जो कर रहे हैं तो फिर देखते हैं कल का क्या सिचुशन रहता है फिर उसके बाद कल पानी बढ़ाने का कर लेजेगा ओके ठीक है मैं आपको कल बताता हूं या फिर इंडिंग में मेंसेज करता हूं ठीक है अग्यू से अ झाल